नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. शक संवत 1946, विक्रम संवत 2081, आज भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की Dwitiya Tithi और दिन गुरुवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 5 सितंबर सन 2024 Dwitiya Tithi गुरुवार दोपहर बारह बजकर बाईस मिनट तक रहेगी। उसके बाद Tritiya Tithi प्रारंभ हो जाएगी। आज 5 सितंबर के दिन पूरा देश शिक्षक दिवस मना रहा है। हर साल इस दिन को शिक्षकों के लिए समर्पित करते हुए मनाया जाता है। यह मुख्य तौर पर पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली के विचारों से जुड़ा है, जो स्वयं भी एक महान शिक्षक थे। सबसे पहले एक नजर आज की सुर्खियों पर। हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी ने ठोकी ताल, सड़सठ उम्मीदवारों की पहली लिस्ट हुई जारी। हरियाणा बीजेपी में लिस्ट आते ही मची भगदड़, टिकट कटने पर विधायक समेत कई नेताओं ने पार्टी छोड़ी। रणजीत चौटाला ने मीटिंग बुलाई, बताएंगे पूरी अपडेट। हरियाणा के 12 जिलों में बारिश, चरखी दादरी का बाजार डूबा, नहीं खुली दुकानें, हिसार में 6 साल का रिकॉर्ड टूटा। हरियाणा कांग्रेस में छियासठ नाम फाइनल, 25 सीटिंग विधायकों की टिकट तय, कुमारी शैलजा व सुरजेवाला की सीटें रोकी, लिस्ट में 7 नए नाम जोड़े। स्कूली विद्यार्थियों के लिए आई बड़ी खुशखबरी, इस दिन लगेगा साइकिल मेला, ऐसे उठा पाएंगे फायदा, बताएंगे पूरी खबर। सरकारी नौकरी अपडेट, रेलवे में स्टेशन मास्टर टीसी समेत ग्यारह हजार पाँच सौ अट्ठावन भर्तियों का एक शॉर्ट नोटिफिकेशन हुआ जारी, 14 सितंबर से कर पाएंगे apply. Haryana assembly election update, Jajpa ASP ने घोषित किए 19 उम्मीदवार, उचाना से लड़ेंगे दुष्यंत चौटाला। हरियाणा विधानसभा चुनाव के बीच बीजेपी में बगावत, महंत दर्शन गिरी ने छोड़ी party. Punjab and Haryana high court का बड़ा फैसला, जेल में मोबाइल मिलने मात्र से पैरोल नहीं होगी रद्द, एसटीडी सुविधा देने के आदेश जारी। और ईपीएस पेंशनर्स के लिए आई बड़ी खुशखबरी, नए साल से देश में कहीं भी किसी भी बैंक में ले सकेंगे पेंशन। और अब खबरें विस्तार से। हरियाणा के अधिकतर जिलों में बुधवार सुबह से बारिश हो रही है। इसमें चंडीगढ़, पंचकुला, अंबाला, कुरुक्षेत्र, यमुनानगर, भिवानी, महेंद्रगढ़, रोहतक, चरखी दादरी, गुरुग्राम, फरीदाबाद, नूंह और पलवल शामिल हैं। चरखी दादरी में 2 घंटे की तेज बारिश के बाद मेन बाजार में तकरीबन 3 फुट तक पानी भर गया। दुकानदार भी दुकान बंद कर घर चले गए। जीटी रोड बेल्ट पर लगने वाले जिलों में बादल छाए हुए हैं। यहाँ तेज हवाएं भी चली। इससे पहले मंगलवार को सुबह से लेकर रात तक कई जिलों में बारिश हुई है। हिसार में सितंबर में हुई बारिश का 6 साल का अब तक का रिकॉर्ड टूट गया। यहाँ सुबह सत्तावन एमएम बारिश दर्ज की गई। इससे शहर के निचले हिस्सों में जलभराव हो गया। मौसम विशेषज्ञों का कहना है कि सूबे में 8 सितंबर तक मानसून एक्टिव रहेगा, उसके बाद सक्रियता कम हो जाएगी। अभी तक 11 जिलों में सामान्य व 11 जिलों में सामान्य से कम बारिश दर्ज की गई है। मौसम वैज्ञानिकों का मानना है कि 6 सितंबर तक तेज बारिश का सिलसिला लगातार जारी रहेगा। उसके बाद 8 तारीख आते आते यह धीमा पड़ जाएगा। मानसून अमूमन सितंबर के अंत तक विदा होता है। आईएमडी के मुताबिक अभी कहीं कहीं बारिश का सिलसिला जारी रह सकता है। कोई भी अलर्ट जारी नहीं किया गया है।
एनटीपीसी ने रेलवे भर्ती बोर्ड यानी आरआरबी में नॉन टेक्निकल पदों पर भर्ती का एक शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी किया है। इसके अनुसार station master, TC, train clerk और जूनियर क्लर्क समेत कुल मिलाकर ग्यारह पदों पर यह भर्ती की जाएगी। इसमें बारहवीं पास के लिए तीन हजार चार सौ पैंतालीस और ग्रेजुएट के लिए आठ हजार एक सौ तेरह पदों पर यह भर्ती होगी। आवेदन प्रक्रिया चौदह सितंबर से प्रारंभ होगी। उम्मीदवार आरआरबी की वेबसाइट R R B apply dot G O V dot in पर जाकर जानकारी देख सकते हैं। भर्ती का डिटेल नोटिफिकेशन जल्द जारी किया जाएगा। आयु सीमा की बात करें, अंडर ग्रेजुएट कैंडिडेट 18 से 30 वर्ष और ग्रेजुएट कैंडिडेट 18 से 33 वर्ष के लिए अप्लाई कर सकेंगे। हरियाणा में बीजेपी ने बुधवार 4 सितंबर को अपने सड़सठ उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी कर दी है। इनमें 8 मंत्रियों को दोबारा से टिकट मिला है, 25 नए चेहरे शामिल हैं, 8 विधायकों का टिकट काटा भी गया है। लिस्ट में 8 महिलाएं भी शामिल हैं। सीएम Nayab Saini करनाल की जगह कुरुक्षेत्र के लाडवा सीट से चुनाव लड़ते हुए मैदान में दिखाई देंगे। वहीं अनिल विज को अंबाला कैंट से ही टिकट दिया गया है। हरियाणा के सभी नब्बे सीटों पर एक फेज में पांच अक्टूबर को मतदान होगा। रिजल्ट आठ अक्टूबर को आएंगे। अपने कार्यकाल में बलात्कार और हत्या के दोषी गुरमीत राम रहीम को छह बार पैरोल या फिर फरलो देने वाले पूर्व जेलर सुनील सांगवान को भी टिकट मिला है। भाजपा में शामिल हुए जेजेपी के विधायक देवेंद्र बबली, राजकुमार गौतम और अनूप धानक को भी टिकट मिला है। तीन दिन पहले भाजपा में शामिल हुए अंबाला के मेयर शक्ति रानी शर्मा को कालका से उम्मीदवार बनाया गया है। रतिया सीट से पूर्व सांसद सुनीता दुग्गल को टिकट दिया गया है। लोकसभा चुनाव में सिरसा से उनका टिकट काट लिया गया था। भारतीय कबड्डी टीम के पूर्व कप्तान दीपक हुड्डा को महम सीट से टिकट मिला है। पांच नेताओं के परिवारों को भी टिकट मिला है। इनमें कुलदीप बिश्नोई के विधायक बेटे भव्य बिश्नोई, किरण चौधरी की बेटी श्रुति चौधरी, केंद्रीय राज्य मंत्री राव इंद्रजीत की बेटी आरती राव, सतपाल सांगवान के बेटे सुनील सांगवान और विनोद शर्मा की पत्नी शक्ति रानी शर्मा को टिकट शामिल है। एक राज्यसभा सांसद कृष्णपाल पवार को भी भाजपा ने अपना उम्मीदवार बनाया है। बीजेपी की लिस्ट में 25 नए चेहरे शामिल हैं। शाहबाद एससी से सुभाष कलसाना नए चेहरे हैं, इन्हें एबीवीपी कोटे से टिकट दिया गया है। पिहोवा से पूर्व मंत्री संदीप सिंह का टिकट काटकर पहली बार सरदार कमलजीत सिंह अजराना को चुनाव मैदान में उतारा गया है। वहीं करनाल विधानसभा सीट से जगमोहन आनंद को पहली बार टिकट मिला है। समालखा से मोहन भड़ाना, खरखोदा से पवन खरखोदा, सोनीपत से निखिल मदान, रतिया एससी से सुनीता दुग्गल, कालावाली से राजेंद्र देसुजोधा, रानिया से शीशपाल कंबोज, नलवा से रणधीर सिंह पनिहार को भी उम्मीदवार बनाया गया है। बाढड़ा से उमेद पासवान, तोशाम से श्रुति चौधरी, चरखी दादरी से सुनील सांगवान, भवानी खेड़ा एससी कपूर वाल्मीकि, महम से दीपक हुड्डा, गढ़ी सापला किलोई से मंजू हुड्डा, कलानौर एससी से रेणु डाबला, बहादुरगढ़ से दिनेश कौशिक, झज्जर एससी कप्तान बिरधाना, बेरी से संजय कबलाना, अटेली से आरती राव, कोसली से अनिल डहीना, गुरुग्राम से मुकेश शर्मा, पलवल से गौरव गौतम को पहली बार बीजेपी ने टिकट दिया है।
हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए जननायक जनता पार्टी यानी जजपा और आजाद समाज पार्टी गठबंधन ने कुछ सीटों पर उम्मीदवार तय कर दिए हैं। दोनों दलों ने 19 उम्मीदवारों की पहली सूची जारी कर दी है। 19 उम्मीदवारों में चार उम्मीदवार आजाद समाज पार्टी और शेष 15 प्रत्याशी जजपा के हैं। पहली सूची में 19 उम्मीदवारों में पूर्व उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला का नाम भी शामिल है। दुष्यंत चौटाला उचाना सीट से चुनाव लड़ते हुए दिखाई देंगे तो वहीं दिग्विजय चौटाला डबवाली सीट से उम्मीदवार बनाए गए हैं। उचाना दुष्यंत चौटाला, डबवाली दिग्विजय चौटाला, जुलाना से अमरजीत ढांडा, दादरी से राजदीप फोगाट, गोहाना से कुलदीप मलिक, बावल से रामेश्वर दयाल, मुलाना से डॉक्टर रविंद्र धीन, रादौर से राजकुमार बुबका, गोला से कृष्ण बाजीगर, जींद से इंजीनियर धर्मपाल प्रजापत, नलवा से वीरेंद्र चौधरी, तोशाम से राजेश भारद्वाज, बेरी से सुनील दुजाना सरपंच, अटेली से आयुषी अभिमन्यु राव, होडल से सतबीर तंवर, साडोरा से सोहेल, जगाधरी से डॉक्टर अशोक कश्यप, सोहना से विनेश गुर्जर और पलवल से हरिता बैंसला शामिल हैं। हरियाणा के राजकीय स्कूलों में पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए अच्छी खबर सामने आ रही है। विद्यार्थियों को स्कूल आने जाने में किसी प्रकार की परेशानी न हो, इसके लिए शिक्षा विभाग द्वारा निरंतर प्रयास किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अब वह विद्यार्थी जिनका घर स्कूल से लगभग दो किलोमीटर या फिर उससे अधिक है तो उन्हें मुफ्त में साइकिल दी जाएगी। इसके लिए विभाग द्वारा सोलह सितंबर को साइकिल मेले का आयोजन किया जाएगा। रेवाड़ी के राजकीय बाल वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय में यह मेला लगाया जाएगा। इसमें अलग अलग कंपनियों के साइकिल डीलरों को आमंत्रित किया गया है। बता दें कि जो विद्यार्थी छठी कक्षा में पढ़ते हैं तथा अनुसूचित जाति से संबंध रखते हैं, उनके लिए यह योजना शुरू की गई है। अगर विद्यार्थियों को उससे ज्यादा कीमत की कोई साइकिल पसंद आती है तो विभाग द्वारा दी जाने वाली राशि से अधिक का भुगतान स्वयं अभिभावकों को करना होगा। हरियाणा में विधानसभा चुनाव को लेकर राजनीतिक सरगर्मियां तेज हो चुकी हैं। सभी राजनीतिक दल अपनी अपनी तैयारियों को अंतिम रूप देने में जुटे हुए हैं। वहीं इन सब के बीच पहलवान बजरंग पूनिया और विनेश फोगाट ने नई दिल्ली में राहुल गांधी से मुलाकात की है। दोनों पहलवान खिलाड़ियों की इस मुलाकात के बाद सूबे का सियासी पारा और भी गर्मा गया है। अटकलें लगाई जा रही हैं कि कांग्रेस पार्टी दोनों ही पहलवान खिलाड़ियों को विधानसभा के चुनावी रण में प्रत्याशी घोषित कर सकती है। कांग्रेस का मानना है कि इससे पहलवानों के मुद्दे को बीजेपी के खिलाफ भुनाने में मदद मिलेगी। साथ ही पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा भी इन दोनों खिलाड़ियों को टिकट देने की पैरवी कांग्रेस हाईकमान के सामने कर चुके हैं। सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि कांग्रेस ने विनेश फोगाट से संपर्क किया है और उनकी इच्छा पूछी गई है कि वह किस सीट से लड़ना चाहती हैं। फिलहाल कांग्रेस ने उन्हें तीन विधानसभा सीटों में से किसी एक का ऑप्शन दिया है। ये सीटें बाढड़ा, चरखी दादरी और जुलाना है। बाढड़ा और चरखी दादरी सीटें विनेश फोगाट के गृह जिले में आती है, जबकि जींद जिले की जुलाना में उनकी ससुराल है। कांग्रेस ने विनेश को साफ तौर पर कहा है कि वो जिस सीट पर भी कहेंगे उन्हें टिकट मिल जाएगा। दूसरी तरफ बजरंग पूनिया ने कांग्रेस से बादली विधानसभा सीट मांगी है, लेकिन इस सीट पर सीटिंग विधायक कुलदीप वत्स को टिकट फाइनल कर दिया गया है। कुलदीप ब्राह्मण नेता हैं, ऐसे में कांग्रेस कुलदीप का टिकट काटकर ब्राह्मणों को नाराज नहीं करना चाहती है। इसके अलावा बजरंग ने सोनीपत सीट पर इच्छा जाहिर की है, लेकिन वहां से भी सीटिंग विधायक सुरेंद्र पंवार की टिकट फाइनल की गई है। हालांकि पंवार ईडी की कैद में है, लेकिन कांग्रेस उनकी पत्नी या फिर बेटे को प्रत्याशी घोषित करने से परहेज नहीं करेगी। ऐसे में कांग्रेस पार्टी ने बजरंग पूनिया को बहादुरगढ़ और भिवानी का ऑप्शन दिया है। साथ ही हरियाणा की किसी भी जाट बाहुल्य सीट का ऑप्शन भी दिया गया है। अब गेंद बजरंग पूनिया के पाले में है कि वो किस विधानसभा सीट से चुनावी रण में दांव पेच लड़ाना चाहते हैं।
हरियाणा विधानसभा चुनाव 2024 को लेकर भाजपा ने पहली सूची जारी कर दी है, तो वहीं कांग्रेस के उम्मीदवारों की पहली सूची लगभग फाइनल हो चुकी है। साथ ही पार्टी आज यानी गुरुवार को जारी कर सकती है। कांग्रेस उम्मीदवारों की सूची को हरियाणा प्रदेश प्रभारी दीपक बाबरिया ने पुष्टि की है। मीडिया से बातचीत में दीपक बाबरिया ने कहा कि कांग्रेस ने हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए छियासठ उम्मीदवारों के नाम फाइनल कर लिए हैं। पहलवान विनेश फोगाट और बजरंग पूनिया के चुनाव लड़ने व उम्मीदवारों की सूची की तस्वीर आज पूरी तरह से साफ हो जाएगी। कांग्रेस की केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में सिरसा सांसद कुमारी शैलजा और राज्यसभा सांसद रणदीप सुरजेवाला की सीट को लेकर अभी कोई फैसला नहीं हो पाया है। हालांकि दोनों की सीटों का प्रस्ताव बैठक में जरूर रखा गया है। सुरजेवाला की कैथल सीट पर चुनाव लड़ने की चर्चा है, जबकि कुमारी शैलजा ने अभी किसी सीट पर दावेदारी नहीं जताई है। कांग्रेस केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में यह भी तय किया गया है कि हरियाणा विधानसभा चुनाव 2024 में अपने उनतीस में से 25 विधायकों को फिर से टिकट दी जाएगी। इनके अलावा पार्टी प्रदेश अध्यक्ष उदयभान समेत सात नए चेहरों को भी इस बार चुनाव लड़ने का मौका दिया जाएगा। हरियाणा की नब्बे विधानसभा सीटों पर पांच अक्टूबर को मतदान होगा और वोटों की गिनती आठ अक्टूबर को होगी। फरीदाबाद यातायात पुलिस द्वारा अब हाईवे पर लेन बदलकर चलने वाले वाहनों पर नजर रखने के लिए और भी ज्यादा सख्ती बरतती हुई नजर आएगी। यातायात पुलिस द्वारा ऐसे लोगों पर नजर रखने के लिए ड्रोन की सहायता ली जा रही है। ड्रोन की सहायता से नियम तोड़ रहे वाहन का तुरंत फोटो खींचा जाएगा। ऐसे में वाहन चालक के पास कोई भी बहाना नहीं रह जाएगा। ड्रोन की सहायता से इन सब चीजों का आसानी से पता लग जाएगा। इसी क्रम में सोमवार को यातायात पुलिस द्वारा चौबीस वाहनों के चालान भी काटे गए। इस विषय में जानकारी देते हुए डीसीपी ट्रैफिक उषा ने बताया कि कुछ लोग लेन बदलकर ड्राइविंग करते हैं, उनके कारण कई बार सड़क हादसे होते हैं, इसलिए यातायात पुलिस द्वारा सख्ती बरती जा रही है। इसके लिए नई तकनीक का इस्तेमाल किया जा रहा है। कुछ लोग बार बार जागरूक करने के बावजूद भी नियमों की अवहेलना करते हैं। भाजपा ने 400 पार का हवा बनाया हुआ था, वह खत्म हो गया। हरियाणा में जो 10 साल में हुआ इन्हें पता लग गया, इसलिए इन्होंने मुख्यमंत्री बदला। इसके बाद भी पार्टी को मुख्यमंत्री और प्रदेश अध्यक्ष के अलग अलग सुर सुनने को मिल रहे हैं। इन लोगों में तालमेल की कमी है, ये क्या राज देंगे? यह बात कांग्रेस महासचिव और सिरसा से सांसद कुमारी शैलजा ने कही। उन्होंने कहा कि कांग्रेस में मुख्यमंत्री के नाम पर आखिरी फैसला हाईकमान का होगा, यही टिकट वितरण में भी होता है। पार्टी में भूपेंद्र सिंह हुड्डा या फिर उनके बेटे दीपेंद्र हुड्डा की चलने जैसी कोई बात नहीं है। हरियाणा लोक सेवा आयोग की तरफ से पीजीटी स्किल टेस्ट का आयोजन किया जाना है। एचपीएससी द्वारा पीजीटी के तीन हजार उनहत्तर पदों पर भर्ती की जानी है। ऐसे में जो भी उम्मीदवार इस स्किल टेस्ट में शामिल होने जा रहे हैं उनके लिए एक बड़ी खबर है। आपको बता दें कि हरियाणा लोक सेवा आयोग की तरफ से पीजीटी स्किल टेस्ट के एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। पीजीटी के लिए स्किल टेस्ट छह और सात सितंबर को आयोजित होगा। म्यूजिक और फाइन आर्ट्स के लिए स्किल टेस्ट छह सितंबर यानी कल होगा, जबकि फिजिकल एजुकेशन के लिए स्किल टेस्ट सात सितंबर को आयोजित करवाया जाएगा। सभी उम्मीदवार हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की आधिकारिक वेबसाइट के जरिए अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं।
कर्मचारी पेंशन योजना यानी ईपीएस के तहत पेंशन पाने वाले पेंशनर्स के लिए एक बड़ी खुशखबरी सामने आई है। केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्री मनसुख मंडाविया ने जानकारी साझा की है कि 1 जनवरी 2025 से ईपीएस पेंशन धारक देश के किसी भी कोने में किसी भी बैंक की किसी भी शाखा से पेंशन प्राप्त कर सकेंगे। इस फैसले से लगभग अठहत्तर लाख पेंशनर्स लाभान्वित होंगे। यह एक रिटायरमेंट स्कीम है जिसे ईपीएफओ द्वारा मैनेज किया जाता है। श्रम एवं रोजगार मंत्रालय ने एक अधिसूचना जारी कर बताया कि एम्प्लॉय पेंशन स्कीम उन्नीस सौ पचानवे के लिए सेंट्रलाइज पेंशन पेमेंट सिस्टम के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान कर दी गई है। इस सिस्टम के जरिए राष्ट्रीय स्तर पर सेंट्रलाइज सिस्टम तैयार होने से भारत के किसी भी कोने में किसी भी बैंक के किसी भी ब्रांच से पेंशनर्स को पेंशन दिया जा सकेगा। हरियाणा में विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी की पहली सूची जारी होने के साथ ही पार्टी में भगदड़ मच गई है। भाजपा ने बुधवार को सड़सठ उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की है। इस लिस्ट के जारी होने के कुछ ही मिनटों में सोशल मीडिया पर एक के बाद एक पार्टी पदाधिकारियों के इस्तीफे गिरने शुरू हो गए। टिकट कटने के बाद रतिया के भाजपा विधायक लक्ष्मण नापा ने इस्तीफा दे दिया। रोहतक के महम से भाजपा के दो हज़ार उन्नीस में कैंडिडेट रहे शमशेर सिंह खरखड़ा, सोनीपत के जिला उपाध्यक्ष संजीव वलेचा और भाजपा किसान मोर्चा चरखी दादरी के जिला अध्यक्ष विकास उर्फ भल्ले चेयरमैन ने भी पार्टी को अलविदा कह दिया। इसके अलावा हिसार के उकलाना रिजर्व सीट से जेजेपी के पूर्व विधायक अनूप धानक को टिकट देने से नाराज पार्टी के नेता शमशेर गिल और पूर्व उम्मीदवार सीमा गैबीपुर ने भी पार्टी छोड़ दी है। हिसार में कमल गुप्ता को टिकट मिलने पर पहले ही बगावत की घोषणा करने वाले भाजपा जिला उपाध्यक्ष तरुण जैन भी पार्टी छोड़ने का ऐलान करने वाले हैं। उन्होंने सुबह अपने निवास पर समर्थकों की बैठक बुलाई है। वहीं सोनीपत से भाजपा पूर्वांचल प्रकोष्ठ के प्रदेश सह संयोजक संजय ठेकेदार ने भी भाजपा छोड़ दी है। चरखी दादरी के बाढड़ा सीट से विधायक रहे सुखविंदर श्योराण ने प्रदेश अध्यक्ष किसान मोर्चा के पद से इस्तीफा दे दिया है। इसके अलावा परिवार पहचान पत्र के स्टेट कोऑर्डिनेटर सतीश खोड़ा भी बगावत पर उतर आए हैं। उन्होंने आज अपने आवास पर समर्थकों की बैठक बुला ली है। रानिया से देवलाल के बेटे रणजीत चौटाला की टिकट कटने पर उन्होंने आज सिरसा में अपने आवास स्थान पर समर्थकों की बैठक बुलाई है। रणजीत चौटाला निर्दलीय ही चुनाव मैदान में उतर सकते हैं, हालांकि वे कांग्रेस के संपर्क में भी हैं। सोनीपत से कविता जैन भी बगावत पर उतर आई है। उनके पारिवारिक सूत्रों ने बताया कि वह बीजेपी उम्मीदवार के खिलाफ निर्दलीय चुनाव लड़ने के लिए मैदान में आ सकती हैं। आज हमें हरियाणा और राजस्थान की मंडियों के कुछ ताजा भाव प्राप्त हुए हैं जो कि इस प्रकार से हैं। सिरसा अनाज मंडी में मूंग सात हजार ग्यारह रुपए प्रति क्विंटल रही, गेहूं बिका बाईस सौ पैंसठ से पच्चीस सौ चालीस रुपए। नरमा का भाव सिरसा अनाज मंडी में सात हजार रुपए प्रति क्विंटल, कपास का भाव छियासठ सौ रुपए प्रति क्विंटल, जौ का भाव दो हजार पच्चीस, चना का रेट सात हजार चार सौ इकतीस रुपए प्रति क्विंटल, तो वहीं सरसों का रेट सिरसा अनाज मंडी में पांच हजार आठ सौ छियालीस रुपए प्रति क्विंटल रहा। ग्वार का रेट पांच हजार अड़तालीस रुपए प्रति क्विंटल। वहीं सिवानी मंडी में ग्वार का भाव पांच हजार दो सौ बीस, चना का भाव सात हजार सात सौ पचास, मूंग सात हजार सात सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल, तो वहीं सिवानी मंडी में मोठ का भाव छह हजार दो सौ रुपए प्रति क्विंटल। सिवानी मंडी में सरसों का भाव चालीस लैब का छह हजार पच्चीस रुपए, गेहूं छब्बीस सौ दस, बाजरा चौबीस सौ पच्चीस रुपए, तारामीरा पांच हजार और जौ का भाव सिवानी मंडी में बाईस सौ सत्तर रुपए प्रति क्विंटल रहा। वहीं आदमपुर मंडी में सरसों का ताजा भाव पांच हजार नौ सौ अठहत्तर, हिसार मंडी में सरसों का ताजा भाव साढ़े पांच हजार रुपए से छप्पन सौ रुपए प्रति क्विंटल, राजस्थान के अलवर और खैरथल मंडी में सरसों का ताजा भाव छह हजार रुपए प्रति क्विंटल और हरियाणा के चरखी दादरी में सरसों का ताजा भाव छह हजार एक सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल चल रहा है।
कमजोर ग्लोबल संकेतों के कारण भारतीय शेयर मार्केट में गिरावट देखने को मिली है। सेंसेक्स 202 अंक की गिरावट के साथ बयासी हजार तीन सौ बावन के स्तर पर क्लोज हुआ। सेंसेक्स के 30 में से 19 शेयर्स में गिरावट और 11 में तेजी देखने को मिली। वहीं निफ्टी में भी इक्यासी अंक की गिरावट रही और ये पच्चीस हजार एक सौ अठानवे के स्तर पर क्लोज हुआ। एशियाई बाजार में बड़ी गिरावट देखने को मिली है। जापान के निक्केई इंडेक्स में चार दशमलव दो चार परसेंट की गिरावट रही। वहीं हांगकांग के हैंगसेंग में एक दशमलव एक शून्य परसेंट की गिरावट, तो वहीं चीन के शंघाई कंपोजिट में शून्य दशमलव छह सात परसेंट की गिरावट देखने को मिली। अमेरिकी बाजार का डाउ जोन्स एक दशमलव पाँच एक परसेंट गिरा, वहीं नैस्डैक तीन दशमलव दो छह परसेंट गिरा। इसके अलावा एस एंड पी फाइव हंड्रेड दो दशमलव एक दो परसेंट की गिरावट देखने के साथ पाँच हजार पाँच सौ अट्ठाईस के स्तर पर क्लोज हुआ। वहीं 10 ग्राम 24 कैरेट सोने का भाव दो सौ चौदह रुपए गिरकर इकहत्तर हजार दो सौ अस्सी रुपए पर पहुंच गया है। तो वहीं चांदी बारह सौ चालीस रुपए गिरकर इक्यासी हजार अड़तीस रुपए प्रति किलो पर पहुंच गई है। दिल्ली में 10 ग्राम 22 कैरेट सोने की कीमत छियासठ हजार आठ सौ चालीस रुपए और 10 ग्राम 24 कैरेट सोने की कीमत बहत्तर हजार नौ सौ बीस रुपए पहुंच गई है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ रहे।